एक इंपॉर्टेंट बात सभी लोगों के लिए, आज के वीडियो में हम जो सिखाने वाला है ये सिर्फ आप animation video पे नहीं, अगर आप किसी भी तरह के YouTube video बनाते हो तो वहाँ पे ये ट्रिक यूज कर सकते हो। तो आखिर तक वीडियो को ध्यान से समझना। वेल, एक अच्छा और एंगेजिंग वीडियो के लिए सबसे इंपॉर्टेंट होता है एक अच्छा voiceOver, because आपके animation video के एनिमेशन क्वालिटी जितना भी अच्छा हो, बट अगर आपके वीडियो के वॉइस क्वालिटी खराब हो तो आपका वीडियो पूरा बेकार हो जाता है। सो, इसीलिए एक हाई क्वालिटी एनिमेशन के लिए एक professional high quality voice over की बहुत ज्यादा जरूरत होता है। मगर आप सोच रहे होगे कि एक अच्छा वॉइस ओवरिंग के लिए एक अच्छा महंगा माइक और एक premium software की जरूरत होगा, बट ऐसा नहीं है, because मैं इनमें से कुछ भी यूज नहीं करता। मैं अपने वीडियो के लिए वॉइस अपने फोन से ही रिकॉर्ड करता हूँ और अपने फोन से ही अपने वॉइस को एडिट करता हूँ। सो आज के वीडियो में हम सीखेंगे कि कैसे आप अपने animation video के लिए अपने mobile phone से ही एक high quality professional voice over दे सकते हो। So let's do it. इस वीडियो में हम थ्री सेक्शन पे बात करेंगे। First, how to record a professional voice over. Second, best voice editing mobile application. Third, how to edit a professional voice for animation video. और एट द एंड मैं बताऊंगा कि मैं अपना वॉइस एडिट कैसे करता हूं। सो, सभी पार्ट्स बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एक भी पार्ट बिल्कुल भी मिस मत करना। So number one, how to record a professional voice over for animation video. देखो, मुझे पता है कि आपके पास भी मेरी तरह कोई प्रॉपर voiceOver सेटअप नहीं है, ना ही कोई अच्छा महंगा माइक है वॉइस ओवरिंग के लिए। सो, हमारे पास है एक mobile phone जिससे हमें ये सारे काम करना है। और मोबाइल का माइक एक अच्छा माइक है वॉइस ओवरिंग के लिए, बट जो प्रॉब्लम होता है वो होता है बैकग्राउंड नॉइस के। बट ये नॉइस दूर करना बहुत ही ईजी है, जो मैं आपको बताने वाला हूँ। सो, आप अपने घर पे उस वक्त वॉइस ओवरिंग करिए जिस वक्त बैकग्राउंड नॉइस सबसे कम हो। सो, इसके लिए बेस्ट टाइम है रात के वक्त। जैसे कि मैं अपने वीडियो के लिए रात के वक्त ही वीडियो शूट करता हूँ, voiceOver करता हूँ, ताकि मेरे वीडियो में बैकग्राउंड नॉइज कम रहे। सो आप भी इस ट्रिक को यूज करके अपने mobile phone के माइक से ही रात के टाइम पे एक अच्छा voiceOver रिकॉर्ड कर सकते हो। और एक और मेरा पर्सनल सजेशन है कि कोशिश करना रूम एकदम खाली ना हो, क्योंकि खाली रूम पे एको का प्रॉब्लम बहुत ज्यादा होता है। सो अब number two, best voice editing application for mobile. देखो, सबके पास ना ही कंप्यूटर होता है, ना ही महंगा माइक, ना ही premium software. सो इसलिए voiceOver तो आपने प्रॉपर कर लिया, बट उसे प्रोफेशनल टच देने के लिए उसे एडिट नहीं कर पाते। बट उसका भी हाल है आपके नथिंग भाई के पास। अगर आप मोबाइल से voiceOver को एडिट करना चाहते हो या फिर उसे एक प्रोफेशनल टच देना चाहते हो, उसके लिए best application for mobile that is Lexis Audio. यहाँ आपको सभी प्रीमियम फीचर्स फ्री में मिल जाएगा, like noise reduction, compressor, normalization, बहुत सारे प्रीमियम फीचर्स जो आपके वॉइस ओवरिंग को एक प्रोफेशनल टच देने में मदद करेगा। सो अब बात करें number three, how to edit a professional voice over for animation video like a pro. देखो, मैं आपको बहुत ईजी और थ्री स्टेप पे आपको professional voice editing सिखा दूंगा, जो आप अपने वॉइस ओवरिंग को एडिट करने में यूज कर सकते हो और उसका रिजल्ट आप खुद देखना। सो इसके लिए हम ओपन करते हैं लेक्सिस ऑडियो ऐप को। सो हमने यहाँ पे लेक्सिस ऑडियो एडिटर एप्लीकेशन को ओपन कर लिया है और इसके अंदर हमें क्या करना है, हमारे जो वॉइस है उन्हें एडिट करना है। तो बहुत ईजी है और बहुत आसान तरीके से मैं आपको सिखा दूंगा, ठीक है। तो पहले आपको अपना जो वॉइस है उसे आपको यहाँ पे इंपोर्ट करना है। उसके लिए क्या करना है, आपको यहाँ पे ओपन का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है, ठीक है। क्लिक करने के बाद अपना जो वॉइस है उसे सिलेक्ट करना है और उसे इंपोर्ट कर देना है इस तरह से, ठीक है। ये इंपोर्ट हो गया।
अब देखिए इसे हम इफेक्ट्स के थ्रू इसे और भी ज़्यादा इम्प्रूव कर सकते हैं इस वॉइस को। कैसे? तो इसके लिए आपको कुछ नहीं करना, इस वॉइस को सिलेक्ट करना है कुछ ऐसे, ठीक है। सिलेक्ट करने के बाद आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना है। थ्री डॉट पे क्लिक करिए। थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद आपको इफेक्ट्स का ऑप्शन देखने को मिलेगा, ठीक है। इफेक्ट्स पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आपको बहुत सारे इफेक्ट्स देखने को मिलेगा, जैसे कि fade in, fade out, normalise, reverse. सबसे इंपॉर्टेंट जो है नॉइस रिडक्शन, ये भी आपको देखने को मिलता है, जो बहुत एक प्रीमियम फीचर्स है, ठीक है। उसके साथ कंप्रेशर, इक्वलाइज़र, इस तरह के फीचर्स भी आपको देखने को मिलता है, ठीक है। तो मैं नॉर्मली ये जो नॉइस रिडक्शन है इसे मैं यूज़ नहीं करता, क्योंकि इससे वॉइस क्वालिटी और भी ज़्यादा ख़राब हो जाता है, ठीक है। नॉइस रिडक्शन तो होता है, बट साथ ही साथ वॉइस की जो क्वालिटी है उसे डाउन कर देता है, ठीक है। इसीलिए मैं बहुत ईजी तरीके से इसे एडिट करता हूँ, जो आपके लिए भी बहुत आसान होगा, ठीक है। तो पहले मैं जो करता हूँ वो है नॉर्मलाइज, ठीक है। तो इसके ऊपर अगर क्लिक करोगे तो आपका जो वॉइस है वो नॉर्मलाइज हो गया, ठीक है। उसके बाद जो मैं करता हूँ, फिर से थ्री डॉट पे क्लिक करता हूँ और इफेक्ट्स पे आता हूँ, और उसके बाद हम यहाँ पे जो है कंप्रेशर का ऑप्शन, इसके ऊपर हम क्लिक करते हैं। और सभी सेटिंग्स आप देख सकते हो कैसे मैंने रखा है सभी कुछ, या आप कॉपी कर सकते हो, ठीक है। और इन सभी सेटिंग्स को करने के बाद आपको यहाँ पर अप्लाई का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, उसके ऊपर आपको क्लिक करना है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा कंप्रेशर, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, इसे और भी ज़्यादा मतलब बेटर करने के लिए आपको इसके अंदर एक और इफेक्ट डालना है। तो इफेक्ट पे आपको क्लिक करना है, फिर आपको इक्वलाइज़र का ऑप्शन देखने को मिलेगा कंप्रेसर के नीचे, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है, ठीक है। तो यहाँ पे भी सभी सेटिंग्स आप देख सकते हो, इसे कॉपी कर सकते हो, ठीक है, और अप्लाई पे क्लिक कर देना है। सो हो गया हमारा वॉइस एडिट, ठीक है। तो अब देखो ये वॉइस कैसा लग रहा है, ठीक है। सो, इसीलिए एक हाई क्वालिटी एनिमेशन के लिए एक professional high quality voice over की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होता है। अब आपको कुछ नहीं करना, अपने वॉइस जो आपने एडिट करा है इसे आपको सेव करना है, तो इसलिए आपको सेव ऑप्शन पे क्लिक करना है और अपने वॉइस एडिट जो आपने करा है उसे आपको सेव कर देना है, ठीक है। तो इस तरह से आप अपने वीडियो के जो voice over है उसे प्रोफेशनल टच दे सकते हो, उसे एडिट करके और भी ज़्यादा बेटर बना सकते हो और अपने वॉइस क्वालिटी के साथ साथ अपने वीडियो की क्वालिटी को भी इम्प्रूव कर सकते हो, ठीक है। और जो जो सेटिंग मैंने बताया ये मैं खुद यूज़ करता हूँ अपने वीडियो पे, अपने वॉइस को एडिट करने पे, जो मैंने आपको दिखाया सभी कुछ, ठीक है। सो यही था voice over editing application and process जो मैं यूज़ करता हूँ, आप भी यूज़ कर सकते हो। अगर आपको एनिमेशन के ऊपर इंटरेस्ट है, आपको स्क्रीन पे एक वीडियो मिल गया होगा, उस पर क्लिक कीजिए, मैं मिलूंगा आपको वहीं पे।